Welcome to Chemistry Academy students. आज की वीडियो में पढ़ेंगे a super trick to find number of lone pairs. Lone pair find करने के लिए हम लोग एक सुपर ट्रिक पढ़ेंगे। उसके लिए एक सिंपल सा फॉर्मूला आपने याद करना है कि नंबर ऑफ लोन पेयर बराबर होगा हमारे पास number of total valence electron of central atom, total valence electron of central atom minus valency of surrounding atom divide by two. जैसा कि यहाँ पे एक फॉर्मूला दिया गया एन एच थ्री, इसमें सेंट्रल एटम कौन सा है? पहले नाइट्रोजन है, यहाँ पे सेंट्रल एटम है और साथ में ये जो तीन हाइड्रोजन अटैच है ये सराउंडिंग एटम है। नाइट्रोजन के वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं? फाइव माइनस हाइड्रोजन कितने हैं? तीन हाइड्रोजन है तो एक हाइड्रोजन की वैलेंसी क्या होती है? वन, मतलब कि यहाँ पे क्या आ जाएगा? थ्री आ जाएगा। Five minus three divide by two, तो आंसर क्या आएगा? Two minus two, sorry two divide by two one, मतलब कि अमोनिया के पास एक लोन पेयर है इस तरह। ठीक हो गया, बात की समझ आ रही सारे बच्चों को? तो इस तरह फाइंड करेंगे। उसके बाद एक और एग्जाम्पल सॉल्व करते हैं हम लोग। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक्स ई ओ थ्री दिया गया है, इसमें भी हम लोगों ने लोन पेयर फाइंड करने हैं। इसमें सेंट्रल एटम एक्स ई है यानी कि जीनॉन है। जीनॉन के वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं? एट होते हैं, ठीक है, क्योंकि ये नोबल गैस है। माइनस ऑक्सीजन की वैलेंसी क्या होती है? टू, लेकिन ऑक्सीजन कितने हैं? तीन, तो हम तीन से मल्टीप्लाई करके क्या करेंगे? सिक्स आ गया। तो इसके वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने थे? Eight minus six divide by two, answer क्या आ गया? टू बाई टू आ गया। तो कैंसिल करने से फाइनल आंसर क्या आ गया? वन आंसर, मतलब एक्स ई ओ थ्री में एक्स ई के पास एक लोन पेयर है। उसके बाद नेक्स्ट एग्जाम्पल सॉल्व करते हैं हम लोग। हमारे पास पी सी एल फाइव है, ठीक है। पी सी एल फाइव में भी उसी तरह फास्फोरस सेंट्रल एटम में फास्फोरस के वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं? पाँच, माइनस सी एल की वैलेंसी क्या होती है? वन होती है, तो पाँच सी एल है तो पाँच से मल्टीप्लाई कर दें, आंसर के आगे फाइव, तो five minus five divide by two, answer के आगे जीरो आ गया, मतलब पी सी एल फाइव में फास्फोरस के पास कोई भी लोन पेयर नहीं है। बात की समझ आ रही सारे बच्चों को? इसी तरह एक और एग्जाम्पल सॉल्व करते हैं, एस ओ टू सल्फर है, सल्फर के वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हो गए? Six, minus valency of surrounding atom, surrounding atom कौन है? ऑक्सीजन। एक ऑक्सीजन की वैलेंसी क्या होती है? टू होती है, और ऑक्सीजन कितने? टू है ऑक्सीजन, क्या आंसर आ गया? फोर। सल्फर की वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने थे? सिक्स माइनस फोर आ गया, ये वाला फोर डिवाइड बाई टू आप करेंगे तो आपके पास क्या आएगा आंसर? वन, मतलब एस ओ टू में सल्फर के पास एक लोन पेयर है। तो ये आज की वीडियो थी, उम्मीद है कि सारे बच्चों को वीडियो अच्छी लगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल Chemistry Academy सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और शेयर।